प्यारे बच्चों, कैसे हैं? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। मैं पवन कुमार। आज हम सीखेंगे avsar app के बारे में कि avsar app हमें अपने फ़ोन में कहाँ मिलेगी, कहाँ से हम इसको इंस्टॉल करेंगे और कैसे हम इसका उपयोग करेंगे। avsar app अब बेटा बहुत ज़रूरी हो गई है बच्चों, क्योंकि avsar app पे ही आपके एग्जाम होते हैं। इस पे हमारा हर रोज़ का एक्टिव सर्वे, जो सर्वे एक्टिव होता है वो हमें हर रोज़ 10 बजे सुबह avsar app पे करना होता है। और मेगा सर्वे पीछे जो हुआ था वो भी हमारा avsar app पे ही हुआ था। अब आपके सेट के जो एग्ज़ाम है वो भी आपके avsar app पे ही होंगे। तो आज हम जानेंगे सबसे पहले कि ये हमारे मोबाइल में कहाँ है, कैसे हम इसको इंस्टॉल करेंगे, कैसे अपने मोबाइल में इसको लेके आएंगे। तो बेटा इसके लिए सबसे पहले तो आपके पास स्मार्टफोन होना होता है, आपके पास टच वाला फ़ोन है तो उसके अंदर इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। हमें मोबाइल डाटा ऑन करना होगा। सबसे पहले मोबाइल डाटा ग्रीन या वाइट कलर का हो जाएगा तो वो ऑन हो जाएगा। उसके बाद हमें प्ले स्टोर ढूंढना है। प्ले स्टोर कौन सा है? ये वाला देखो, ये जो मैंने सर्कल बनाया है ये है प्ले स्टोर, जहाँ से आप गेम भी डाउनलोड करते हो। यहीं से इसी पे टच करके इस पे जब उंगली रखेंगे तो हमारा अगला पेज खुल जाएगा। पेज पे ऊपर का जो हिस्सा है देखो बच्चों, ये वाला, यहाँ पे हम सर्च करके अपनी avsar app ढूंढ सकते हैं। टाइप करके सर्च करेंगे। हाँ, एक और देखो, ये छोटा सा जो माइक है, ये माइक दिख रहा है, इसको टच करके हम बोल के भी avsar app ढूंढ सकते हैं। यहाँ पे हम इसको टच करेंगे तो बोलेंगे avsar app, तो उसके बाद ये ढूंढ के हमें दे देगा। अगर बोल के नहीं करना तो हम टाइप भी कर सकते हैं। टाइप कैसे करेंगे, देखो इस पे बार पे इस बॉक्स में टच करेंगे तो ये आगे खुल जाएगा, ठीक है। और ये पूछेगा हमें क्या लिखना है, नीचे कीपैड आ जाएगा मोबाइल में, उस पर हम टाइप करेंगे A V S A R Avsar. Avsar type करेंगे तो नीचे ये हमें सजेशन दिखाएगा, दिखाएगा कि आप इनमें से कुछ ढूंढना चाहते हैं। तो हाँ देखो, एक हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ निशान है और avsar इसके आगे लिखा हुआ, तो इस पर टच कर देंगे। ये हमारा avsar app का पेज खुल गया है। ये हमारी avsar app है। ये देखो 40 एम बी की है और इसके नीचे ये जो ग्रीन कलर में लिखा हुआ है install, I N S T A L L install, इस पे हम टच करेंगे उंगली से, इस पे टच करेंगे तो ये हमारा यहाँ से इंस्टॉल होनी शुरू हो जाएगी। हाँ, कई बार इंस्टॉल नहीं होगी, इंस्टॉल करते हुए कुछ दिक्कत आएगी उन बच्चों को जिनके मोबाइल में जगह नहीं बची हुई है, क्योंकि 40 एम बी की तो ये avsar app जगह लेगी मोबाइल में। अगर आपने कुछ गेम या कुछ और गाने या वीडियो कुछ डाल रखी है तो उनको आप पहले डिलीट करेंगे ताकि इसमें जगह बन जाए और उसके बाद ये इंस्टॉल होगी। एक प्रॉब्लम ये भी आती है इसमें। इसको टच करेंगे, देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस पर इंस्टॉल पे टच करेंगे तो ये मोबाइल हमारा इसको इंस्टॉल करना शुरू कर देगा। अब ये प्रोसेस स्टार्ट हो गया। ऊपर देखो गोल गोल घूम रहा है, कैंसिल का बटन है साथ नीचे, इस कैंसिल का बटन हमें नहीं दबाना, हमें इंतज़ार करना है। देखो 3% हो गया है। ऐसे करते करते ये 100%, 100% पूरा होते ये avsar app install हो जाएगी। ये इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करता है। अगर मोबाइल में सिग्नल कम है तो हम थोड़ा आगे पीछे बाहर हो सकते हैं ताकि सिग्नल अच्छा आ जाए और ये हमारी जल्दी डाउनलोड हो जाए।
देखो बच्चों, अब ये 96 परसेंट, नाइन्टी एट परसेंट, नाइन्टी नाइन, हंड्रेड होते ही अपने आप अपना फ़ोन इसको इंस्टॉल करके हमें अगले पेज पे ले जाएगा। अब हमारी avsar app इंस्टॉल हो चुकी है। देखो ये अपने आप हमें अगले पेज पे लेके गया है। avsar app अब स्कैनिंग हो रही है, इसको छेड़ना नहीं है, कैंसिल नहीं करना। ये चेक करना है कि इसमें वायरस तो नहीं है। अब ये हमारी avsar app रेडी हो गई है यूज़ करने के लिए। इसको हम यहाँ नीचे ओपन लिखा हुआ है, यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, या फिर हम बैक आएंगे और हमारे मेन्यू में देखेंगे जहाँ avsar app का एक बॉक्स बना हुआ आया है। इस बॉक्स पे टच करेंगे तो हमारी avsar app खुल जाएगी। यह avsar app खुल रही है, ये हमारी avsar app खुल चुकी है। इस पर क्या है, एक तरफ स्टूडेंट है, एक टीचर है, दोनों के लिए avsar app होती है, लेकिन अभी हम सिर्फ स्टूडेंट के लिए देख रहे हैं। तो स्टूडेंट का जो है लिखा हुआ वो नीले रंग का, गाढ़ा नीले रंग का आया हुआ है, तो इसका मतलब ये स्टूडेंट का पेज खुला हुआ है। अब इसमें क्या है, पहला जो बॉक्स है ये है हमारे डिस्ट्रिक्ट का, सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट। जब इस पर टच करेंगे तो हमारे हरियाणा के 22 के 22 डिस्ट्रिक्ट मतलब ज़िले आ जाएंगे। उसमें से हमें अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, आपका कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। सबसे पहले हम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। देखो मैंने टच किया, टच करते ही सभी डिस्ट्रिक्ट सभी ज़िले यहाँ आ गए। हम अपने ज़िले को चुनते हैं, फतेहाबाद सेलेक्ट कर लिया मैंने। उसके बाद ब्लॉक, ब्लॉक वाले उंगली पे टच करेंगे, ब्लॉक वाले बॉक्स में जब टच करेंगे तो आपके ब्लॉक का नाम आ जाएगा। इसमें से आप अपना ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे। हाँ, यहाँ कुछ दिक्कत आती है, कई बार हम इनको टच करते रहते हैं, कुछ भी नहीं आता। बच्चे कहते हैं सर कुछ आ ही नहीं रहा, बिल्कुल साफ है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, तीन तरीके से हम इनको हल कर सकते हैं। एक तो हम अपने मोबाइल में सिग्नल चेक करेंगे, कहीं इंटरनेट कम तो नहीं है, स्लो चल रहा है, तो हम थोड़ा बाहर या ऊपर छत पे जाके, ऊपर जाके भी इसको यूज़ कर सकते हैं। वहाँ पे मोबाइल में सिग्नल अच्छा आएगा तो वहाँ पे इंटरनेट अच्छा चलेगा। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है कि आप अपने मोबाइल को जो स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करेंगे, मतलब रीस्टार्ट कर लेंगे। रीस्टार्ट करने से मोबाइल में जितने भी परेशानी होती है फ़ोन उसको अपने आप ही ठीक कर लेता है। दूसरा तरीका हो गया। अब तीसरा तरीका ये है कि हम अगर फिर भी ना हो तो avsar app को अनइंस्टॉल मतलब डिलीट कर देंगे और प्ले स्टोर से जाके उसको दोबारा से इंस्टॉल करेंगे, जैसे अभी हमने सीखा है। उसके बाद ये बॉक्स जो खाली रहते हैं वो भरने स्टार्ट हो जाएंगे। हम कुछ समय इंतज़ार भी कर सकते हैं, एक समय ना हो रहा तो हम एक घंटे के बाद भी ट्राई कर सकते हैं, तब भी ये चल पड़ती है। ठीक है, तो हमने पहले जिला डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लिया, फिर हम ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे अपना। ये ध्यान से करना, गलत मत कर देना। अगर गलत करोगे तो अगले अगले वाला बॉक्स खुलेगा नहीं, उसमें दिक्कत आएगी फिर। ठीक है, अगर आपको अगला बॉक्स नहीं खुला तो आप चेक करो पिछले वाले बॉक्स में आपने कुछ गलत तो नहीं सेलेक्ट कर लिया है। फिर तीसरे नंबर पे आ गया हमारा स्कूल, सिलेक्ट स्कूल करेंगे। ये स्कूल ब्लॉक की लिस्ट आ गई है, इसको उंगली से ऊपर सरका सकते हैं, नीचे कर सकते हैं और अपना स्कूल का नाम ढूंढ सकते हैं। अगर आपको नाम, अगर कोड पता है तो सीधा आप ऊपर टाइप अपना स्कूल का कोड टाइप कर सकते हैं। ग्यारह नौ सौ छियासी जैसे मैंने अपने स्कूल का कोड सेलेक्ट कर लिया है, गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल जल्लोपुर, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया।
तो ये स्कूल का नाम सिलेक्ट हो गया। अब स्कूल का सिलेक्ट क्लास क्लास सेलेक्ट कराएंगे, क्लास आ गई है, इसमें अपनी क्लास सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नेम आ गया, नेम पे टच करेंगे तो आपकी क्लास के जितने बच्चे हैं सभी बच्चों के इसमें नाम आ जाएंगे। उसमें से आपको अपना नाम ढूंढ के उसके ऊपर उंगली रख के उसको टच करके उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद लास्ट बॉक्स आ गया डेट ऑफ बर्थ का, डेट ऑफ बर्थ पे टच करेंगे तो यहाँ आपको डेट ऑफ बर्थ भरनी है। डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद ओके का निशान है नीचे, उस पर टच करेंगे, कीपैड चला जाएगा। कंटिन्यू का नीले रंग का ब्लू कलर का बड़ा सा बॉक्स जिस पे लिखा होगा कंटिन्यू, ये टच, ये इस पे टच करेंगे तो ये हमें अगले पेज पे लॉगिन कर देगा। देखो यहाँ पे हमारी आईडी लॉगिन हो गई है। ये परनीत प्यारी बेटी है, बहुत प्यारी बच्ची है। देखो इसने अपनी आईडी लॉगिन हो गई, नीचे इसका एसआरएन नंबर है और देखो इसके नीचे फिर क्या है, ये एक्टिव सर्वे है। यहाँ पे आप हर रोज़ सुबह 10 बजे सर्वे ज़रूर चेक करें। यहाँ पे जो आपने पाठ पढ़ा है, जो टीचर ने पढ़ाया है, वो पाठ का सर्वे के कुछ पांच आसान आसान क्वेश्चन आते हैं, प्रश्न आते हैं, उनमें आपको नीचे से सेलेक्ट करके उनको सबमिट करना होता है बेटा। ये सब बच्चे ये सर्वे हर रोज़ ज़रूर करें। और यहीं पे ही आपके मेगा सर्वे का जो लिंक आया था वो यहीं पे मिला था आपको, इसी जगह पे ही। और आपके अभी जो सेट के एग्ज़ाम होंगे उसका लिंक भी आपको यहीं मिलेगा। यहाँ से आपको टच करके ये देखो आगे जो गोल दायरे में तीर का निशान है, इस पर टच करोगे तो आपका अगला आपका जो एग्ज़ाम होने वो भी आपको यहीं मिलेंगे। उसके ऊपर सेट एग्ज़ाम लिखा मिलेगा, मेगा सर्वे भी यहीं लिखा मिलता है और जो एक्टिव सर्वे होता है रोज़ का वो भी आपका यहीं होगा। तो आपको ये ध्यान रखना, यहाँ मिलेगा। हाँ, और देखें इसके बाद इसके नीचे वाले बॉक्स है वीकली लर्निंग शेड्यूल। यहाँ पे हर हफ्ते का जो आपका पढ़ने का शेड्यूल क्या रहेगा, क्या क्या आपको पढ़ना है वो मिलेगा। यहाँ पे आपके प्रैक्टिस और असेसमेंट का है, इस पे टच करोगे तो इसी का पेज खुलेगा। इसके नीचे यहाँ पे वीडियो का जो हफ्ते में आपको क्या पढ़ना है उसकी वीडियो का लिंक इसके नीचे मिलेगा। इस पर टच करेंगे तो उस वीडियो पे हम पहुँच जाएंगे। ये है Learning Material, उस लेसन से रिलेटेड प्रश्न क्वेश्चन आंसर शब्द अर्थ, इस पर टच करोगे तो वो मिलेंगे कि इस सप्ताह हमें क्या पढ़ना है। ठीक है, यहाँ पे टुडे लर्निंग शेड्यूल, आज का क्या शेड्यूल है पढ़ने का वो आपको यहाँ मिलेगा। इसके नीचे मिलती है आपको न्यूज़ एंड अपडेट्स, इसके बारे में कोई भी आप इसको ऊपर नीचे करके देख सकते हो। ये परनीत जो नाम है, इस नाम के आगे देखो एक बॉक्स है, बॉक्स में से तीर बाहर निकल रहा है। इसमें से क्या होगा, इस पर टच करेंगे तो हम देखो आगे परनीत बेटी का पेज इसमें लॉगिन हो गया है और इसके साथ ही एक बॉक्स और है प्लस का, नीचे लिखा है ऐड स्टूडेंट। यहाँ से आप हम अपने परिवार के छोटे भाई बहन, अपने अड़ोस पड़ोस में जो बच्चे जिनके पास मोबाइल नहीं है उनको भी ऐड करके उनको भी बोल सकते हैं, अपना फ़ोन दे के उनका भी उनको कह सकते हैं कि आप भी अपना सर्वे कर लें। अगर उनको एग्ज़ाम देना है तो आप उनको एग्ज़ाम अपना फ़ोन दे के कह सकते हैं, आप भी एग्ज़ाम अपना एग्ज़ाम कर सकते हैं। इसमें जिसका एक दो तीन चार पाँच करके बच्चों को ऐड कर सकते हो, जिसको ज़रूरत हो उसी के नाम के ऊपर टच करेंगे उंगली से, उसी की आईडी लॉगिन हो जाएगी और उसी का वो सर्वे और एग्ज़ाम होगा। ठीक है, फिर अगले बच्चे का करना है तो यहाँ आके अगले बच्चे पे टच करेंगे तो अगला बच्चे की यहाँ ऊपर नाम आ जाएगा। ये ध्यान रखना, इसको हम लॉग आउट नहीं करेंगे, लॉग आउट करेंगे तो सारा प्रोसेस दोबारा करना पड़ेगा, इसको इसलिए लॉगिन ही रहने दें।
एक ये है, और कितने बच्चे ऐड कर लें इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ जिसका नाम होगा उसी बच्चे का paper, active survey, mega survey उसी बच्चे का होगा। इसलिए यहाँ अगर नाम बदलना है तो ये तरीका मैंने बताया था। यहाँ जाके कई बार हम ऐप डाउनलोड कर लेते हैं, कुछ समय के बाद ऐप की अपडेट आती है। अपडेट कैसे करनी है, अपडेट करने के लिए भी वही तरीका है। प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर पे क्या करना है हमें, प्ले स्टोर पे टच करेंगे तो प्ले स्टोर खुलेगा। ऊपर वैसे ही सर्च करना है A V S A R, Avsar select करेंगे, नीचे ऐप आ जाएगी, उसको टच करेंगे तो यहाँ देखो, देखो ये जो ओपन लिखा हुआ है यहाँ पे अपडेट मिलेगा। अगर अपडेट आई हुई है तो, अगर नहीं आई हुई तो यहाँ पे ओपन लिखा मिलेगा। अपडेट आई हुई है तो इसको टच करके हम avsar app को अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने का काम मोबाइल अपने आप करेगा, गोल गोल घूमेगा और हमारी ऐप अपडेट हो जाएगी। इतना आसान है अपडेट करना, कोई मुश्किल नहीं है। इस तरीके से हम अपनी ऐप अपडेट भी कर सकते हैं।